All structures of future tense. आज हम future tense के सारे के सारे स्ट्रक्चर्स कवर करने वाले हैं। मैं जाऊंगा, मुझे जाना होगा, मुझे जाना पड़ेगा, मुझे जाना पड़ सकता है, मुझे जा मैं जाता रहूँगा, अब मुझे जाना ही पड़ेगा, मैं जा सकूँगा, मैं जाऊँगा ही जाऊँगा, मैं जा मैं जा पाऊँगा, मैं जाए बिना नहीं रह पाऊँगा। ओके, मैं जाए बिना नहीं रह पाऊँगा। तो ये सारे के सारे Sentenses हमारे फ्यूचर के हैं। अब एक ही वीडियो में सारे पास्ट टेंस के स्ट्रक्चर, सारे future tense के स्ट्रक्चर, सारे प्रेजेंट टेंस के स्ट्रक्चर आपको जल्दी कहीं नहीं मिलेगा। और आज के इस वीडियो में हम सारे के सारे स्ट्रक्चर्स हमारे future tense के हैं, बड़े कमाल कमाल के हैं। अगर आप वीडियो के एंड तक बने रहते हो तो आप सब कुछ सीख के जाओगे, ये मेरी गारंटी है। हम प्रैक्टिस करते हुए आगे बढ़ेंगे। So let's start the video. सबसे फर्स्ट हमारा स्ट्रक्चर है मैं जाऊंगा। ओके, ये तो बहुत ईजी है, मैं जाऊंगा मतलब will plus we one. जैसे मैं कल जाऊंगा, रिया कल आएगी, मतलब जिसके लास्ट में गा गी गी आता है ना, उसमें हम यूज करते हैं will plus V one. Okay, ये हमारा फ्यूचर इंडेफिनिट है। तो अगर आपको बोलना हो मैं कल जाऊंगा, तो आप ये Sentenses को कैसे बोलोगे? अगर आपको जो समझ में आते हैं आप मेरे साथ बनाते हुए चलना। तो अगर आपको बोलना है मैं कल जाऊंगा, तो आप कैसे बोलोगे? आप बोलोगे I will go tomorrow, I will go tomorrow, मैं कल जाऊंगा, I will go tomorrow. मैं कल आऊंगी, I will come tomorrow. मैं कल पढ़ूंगी, I will study tomorrow. मैं कल सो मैं कल स्कूल जाऊंगी, I will go to school tomorrow. मैं कल बाजार जाऊंगी, I will go to market tomorrow. इस तरह से आप यूज़ कर सकते हो। ओके, रिया स्कूल जाएगी, इसे हम कैसे बोलेंगे? अब आपको मेरे साथ बनाने हैं, will plus we one ज़रूर लगाने हैं, ये आप याद रखिएगा, ठीक है। तो रिया स्कूल जाएगी, आप ये Sentenses को बोलोगे Riya will, Riya will go to school, Riya will go to school, Riya school जाएगी, रिया मार्केट जाएगी, Riya will go to market, Riya आ, Riya अपने फ्रेंड के घर जाएगी, Riya will go to his friend's house. इस तरह से आप यूज़ कर सकते हो, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है हमारा मुझे जाना होगा, ये इनफॉर्मल साउंड करते हैं, ठीक है। ये हमारे इनफॉर्मल होते हैं। इसे इनफॉर्मल मतलब क्या होता है, इसे आप अपने friends के साथ यूज़ कर सकते हो, बट अपने से बड़ों के सामने यूज़ मत करना, जैसे टीचर्स के सामने यूज़ मत करना, बॉस के सामने यूज़ मत करना, लेकिन आप अपने friends के साथ यूज़ कर सकते हो। मुझे जाना होगा, gotta plus V one, okay. जैसे मुझे जाना होगा, आई गोटा गो, मुझे खाना होगा, आई गोटा ईट, आ, मुझे पढ़ना होगा, आई गोटा रीड। इस तरह से आप यूज़ करोगे, ठीक है। मुझे जाना होगा, आप कैसे बोलोगे? आप बोलना I gotta go, I gotta go, मुझे जाना होगा, आई गोटा गो, मुझे आना होगा, आई गोटा कम, इस तरह से, ठीक है। मुझे पढ़ना होगा, इसे हम कैसे बोलेंगे? चलिए आप बताइए इसे कैसे बोलेंगे। मुझे पढ़ना होगा, आप बोलोगे I gotta Read, I gotta read, मुझे पढ़ना होगा, आई गोटा रीड, या फिर स्टडी का भी यूज़ कर सकते हो। मुझे सोना होगा, आई गोटा स्लीप। मुझे बोलना होगा, आई गोटा स्पीक। इस तरह से आप बोल सकते हो। काफ़ी इजी है, बहुत इजी है। अब future tense के भी बहुत सारे स्ट्रक्चर्स बाकी है। ओके, तो वीडियो में एंड तक बने रहना, प्रैक्टिस करते हुए आगे बढ़ेंगे। नेक्स्ट है मुझे जाना पड़ेगा। मुझे जाना पड़ेगा, इसके लिए हम बोलेंगे मतलब कोई काम मजबूरी में करना पड़ेगा, है ना, पड़ेगा, पड़ेगी, मतलब मजबूरी साउंड करते हैं। मुझे जाना पड़ेगा, will have to V one, will have to plus V one. Okay, मुझे जाना पड़ेगा, आप कैसे बोलोगे? आप बोलना I will have to go, I will have to go, V one यानी कि we one हमारा गो हो गया। I will have to go, मुझे जाना पड़ेगा, I will have to go. मुझे खाना पड़ेगा, I will have to eat. मुझे पढ़ना पड़ेगा, I will have to study. मुझे सोना पड़ेगा, I will have to sleep. मुझे इंग्लिश बोलना पड़ेगा, I will have to speak English. Okay, next है उसे कपड़े धोने पड़ेंगे, मतलब वो धोना नहीं चाहती है लेकिन उसे धोने पड़ेंगे। उसे कपड़े धोने पड़ेंगे, हम बोलेंगे he will have to, he will have to wash cloth, wash clothes. उसे कपड़े धोने पड़ेंगे, he will have to wash clothes. मतलब कोई काम मजबूरी में करना पड़ेगा तो will have to plus V one का यूज करना है फ्यूचर के लिए। ओके, नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्या है? नेक्स्ट है मुझे जाना पड़ सकता है। मुझे जाना पड़ सकता है, पॉसिबिलिटी शो कर रहा है, मुझे जाना पड़ सकता है, may have to plus V one. ये आपका पॉसिबिलिटी शो करता है, अब जाना पड़ेगा या नहीं पड़ेगा ऐसा कुछ नहीं बोल रहे, मुझे जाना पड़ सकता है, मजबूरी है, मतलब पॉसिबिलिटी है। जैसे मुझे जाना पड़ सकता है तो आप बोलना I may have to, I may have to go. मुझे जाना पड़ सकता है, I may have to go. मुझे खाना पड़ सकता है, I may have to eat. मुझे बोलना पड़ सकता है, I may have to speak. मुझे यहाँ सोना पड़ सकता है, I may have to sleep here. इस तरह से आप यूज़ करना, ठीक है। नेक्स्ट है उसे गाना गाना पड़ सकता है। इसे कैसे बोलेंगे, चलिए मेरे साथ बनाइए। उसे गाना गाना पड़ सकता है, हम बोलेंगे he may have to, he may have to sing a song, sing a song. उसे गाना गाना पड़ सकता है, he may have to sing a song. तो जब भी आपको मजबूरी में कोई काम करना पड़ सकता है और ये Sentenses में पॉसिबिलिटी हो, कितनी पॉसिबिलिटी हो, 50% की पॉसिबिलिटी हो, मतलब जाना पड़ेगा या नहीं पड़ेगा ऐसा कंफर्म नहीं है, 50% की चांस है उसे जाना पड़ सकता है, हम बोलेंगे he may have to go. Okay, चलिए नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्या है।
नेक्स्ट है हमारा, मैं जाता रहूँगा। मैं जाता रहूँगा, मैं सोता रहूँगा, मैं खेलता रहूँगा, मैं बोलता रहूँगा, मैं पढ़ता रहूँगा, मतलब कोई काम करता रहूँगा कंटिन्यूटी में, तो यूज़ करेंगे will keep on plus V four. देखिए यहाँ पर ऑन का यूज़ किया ना, दैट्स वाई यहाँ पर वी फोर, यानी कि वर्ब में आई एन जी, जैसे गो रहेगा तो गो में आई एन जी लगाकर गोइंग कर देंगे, यानी कि फर्स्ट फॉर्म में आई एन जी लगा देंगे, I N G with verb. Okay, जैसे मैं जाता रहूँगा तो आप कैसे बोलोगे, मैं जाता रहूँगा, I will keep on going, I will keep on going, मैं जाता रहूँगा, I will keep on going, मैं आता रहूँगा, I will keep on coming, मैं सोता रहूँगा, I will keep on sleeping, मैं खेलता रहूँगा, I will keep on, uh, playing, मैं बोलता रहूँगा, I will keep on speaking, मैं इंग्लिश बोलता रहूँगा, I will keep on speaking English, मैं झूठ बोलता रहूँगा, I will keep on telling a lie. इस तरह से आप यूज़ कर सकते हो, ठीक है। हम अंग्रेजी बोलते रहेंगे, कैसे बोलेंगे, हम अंग्रेजी बोलते रहेंगे, हम बोलेंगे वी विल कीप ऑन। आप बोलोगे मैम आई और वी के साथ सेल का यूज़ कर सकते हैं, बिल्कुल नहीं, विल का यूज़ करना है क्योंकि फ्यूचर के लिए विल का यूज़ किया जाता है आई और, आई और वी के साथ। सेल हमारा मॉडल वर्ब है, मॉडल वर्ब में यूज़ किया जाता है परमिशन में। ओके, तो हम बोलेंगे we will keep on speaking English, speaking, speaking English. तो हमारा सेंटेंस क्या फ्रेम हो गया, हमारा सेंटेंस हो गया we will keep on speaking English, मतलब हम अंग्रेजी बोलते रहेंगे। गॉट इट। चलिए अब आगे देखते हैं, मतलब कोई काम करते रहेंगे, कीप ऑन प्लस वर्ब का फोर्थ फॉर्म। और एक चीज़, अगर आप ऑन नहीं भी लगाते हो तो कोई दिक्कत नहीं है, ऑन लगा भी सकते हो, नहीं भी लगा सकते हो। तो बोलोगे मैम ऑन नहीं लगाएंगे तो वर्ब का फोर्थ फॉर्म लगाएंगे, बिल्कुल वर्ब का फोर्थ फॉर्म लगाना है, लेकिन अगर आप चाहते हो तो ऑन मत लगाना, अगर लगाना चाहते हो तो लगा सकते हो, वो आपकी मर्जी है। ओके, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है हमारा, अब मुझे जाना ही पड़ेगा, अब मुझे खेलना ही पड़ेगा, अब मुझे कुछ बोलना ही पड़ेगा, मतलब कोई काम करना ही पड़ेगा। Now will have to V one. अब पड़ेगा आया मतलब मजबूरी है, मजबूरी है तो विल हैव टू तो लगाना पड़ेगा। और यहाँ अब वर्ड के लिए नाउ का यूज़ किए हैं। फॉर एग्जाम्पल, अब मुझे जाना ही पड़ेगा, बहुत हो गया, अब मुझे जाना ही पड़ेगा। आप बोलोगे नाउ, एक मिनट अच्छे से लिख देती हूँ, हम बोलेंगे now I will have to go. अब मुझे वहाँ जाना पड़ेगा, तो आप बोलोगे now I will have to go there, go there. अगर वहाँ का जिक्र करते हो तो देयर का यूज़ करना, वहाँ का जिक्र नहीं करते हो तो मत करना। अब मुझे वहाँ जाना ही पड़ेगा, now I will have to go there. अब मुझे यहाँ आना ही पड़ेगा, now I will have to come here. अब मुझे बोलना ही पड़ेगा, now I will have to speak. अब मुझे सोना ही पड़ेगा, now I, now I will have to sleep. इस तरह से यूज़ करना, ठीक है।
अब तुम्हें चुप रहना ही पड़ेगा, तुम बहुत बोल लिए, अब तुम्हें चुप रहना ही पड़ेगा। तो हम क्या ये Sentenses को बोलेंगे? हम बोलेंगे now you will have to, now you will have to, चुप रहना यानी कि कीप क्वाइट, कीप क्वाइट। तो हमारा सेंटेंस हो गया now you will have to keep quiet, मतलब अब तुम्हें चुप रहना ही पड़ेगा। ओके, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है मैं जाऊंगा ही जाऊंगा, आप मुझे रोक नहीं पाओगे, मैं जाऊंगा ही जाऊंगा, मैं खाऊंगा ही खाऊंगा, मैं बोलूंगा ही बोलूंगा, मैं सोऊंगा ही सोऊंगा, मैं उससे बात करूंगा ही करूंगा। ओके, मतलब कोई काम करूंगा ही करूंगा। तो मैं जाऊंगा ही जाऊंगा, विल का यूज़ करना, वी वन का यूज़ करना, इन एनी केस या इन एनी हाउ, मतलब किसी भी कीमत पर, ऐसा आप कह सकते हो। ठीक है, तो विल प्लस वी वन लगाना, मैं जाऊंगा ही जाऊंगा, तो यहाँ पर दो बार जाऊंगा यूज हुआ है, तो आप लोग मैम दो बार गो लगाना पड़ेगा, बिल्कुल नहीं, दो बार गो लगाना ना पड़े इसीलिए तो इन एनी केस का यूज करेंगे। तो हम ये सेंटेंस को बोलेंगे मैं जाऊंगा ही जाऊंगा, आप बोलना I will go, I will go in any case, in any case, I will go in any case, मैं खाऊंगा ही खाऊंगा, I will eat in any case, मैं बोलूंगा ही बोलूंगा, I will speak in any case, मैं सोऊंगा ही सोऊंगा, I will sleep in any case, मैं देखूंगा ही देखूंगा, I will see in any case. इस तरह से यूज करना। ओके, नेक्स्ट है मैं बोलूंगा ही बोलूंगा, बताइए कैसे बोलेंगे? मैं बोलूंगा ही बोलूंगा, ये Sentenses आपको फ्रेम करना और इसका आंसर कमेंट में ज़रूर देना। ओके, मैं बोलूंगा ही बोलूंगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। सो नेक्स्ट है गाइज हमारा, गाइज अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो लाइक कीजिएगा, अपने फ्रेंड फैमिली में ज़रूर शेयर कीजिएगा। नेक्स्ट है हमारा मैं जा पाऊंगा, मतलब मैं जा पाऊंगा, मैं सो पाऊंगा, मतलब कोई काम कर पाऊंगा। एबिलिटी की बात करो, यहाँ पर आप बात कर रहे हो एबिलिटी की, फ्यूचर एबिलिटी की, आगे की आ रहा है यानी कि फ्यूचर एबिलिटी की बात कर रहे हैं। तो हम जानते हैं प्रेजेंट प्रेजेंट एबिलिटी की बात करोगे तो कैन, पास्ट एबिलिटी की बात करोगे तो कुड, और फ्यूचर एबिलिटी की बात करोगे तो आपको यूज करना पड़ेगा will be able to, will be able to का यूज करेंगे फ्यूचर एबिलिटी के लिए। ओके, मैं जा पाऊंगा, इसके लिए फ्यूचर एबिलिटी की बात करें will be able to plus V one. जब भी लास्ट में टू आ जाता है यानी कि able to, having to, about to या हैव टू, तो जहाँ भी हैव टू आ जाता है उसके बाद वी वन ही आता है, ये आप हमेशा गौर कीजिएगा। ओके, तो जैसे मैं वहाँ जा पाऊँगा, आप ये Sentenses को कैसे बोल पाओगे? मैं वहाँ जा पाऊँगा, आई, आप बोल पाओगे I will be able to, I will be able to go there, I will be able to go there, मैं वहाँ जा पाऊँगा, I will be able to go there. मैं अंग्रेजी बोल पाऊँगा, कैसे बोलेंगे? मैं अंग्रेजी बोल पाऊँगा, आप बोल सकते हो I will be, I will be able to, I will be able to speak English, I will be able to speak English, मैं अंग्रेजी बोल पाऊंगा, I will be able to speak English. मैं, अ, मैं बो-, अ, मैं, अ, ये, मैं यहाँ आ पाऊंगा, तो हम बोलेंगे I will be able to come here. मैं उससे बात कर पाऊंगा, I will be able to talk to him. मैं उसे कॉल कर पाऊंगा, I will able to call him. मैं उससे, आ, मैं यहाँ सो पाऊंगा, I will able to sleep here. इस तरह से आप यूज़ कर सकते हो, ठीक है। विल बी एबल टू यानी कि कोई काम कर पाऊंगा, फ्यूचर एबिलिटी। ओके, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। Next and the last structure है हमारे, मैं जाए बिना नहीं रह पाऊंगा। अब इतना ज-, गए, इतना गए, मतलब हर Sentenses में जाऊंगा जाऊंगा। अब लास्ट में मैंने हार मान गई और मैंने बोल दिया मैं जाए बिना नहीं रह पाऊंगा। तो अब हो, इसके लिए हम ब-, बोलेंगे मैं may not live without, may not live without मतलब बिना के लिए विदाउट प्लस वर्ब की फोर्थ फॉर्म, क्योंकि विदाउट हमारा प्रीपोजिशन होता है। ओके, और प्रीपोजिशन के बाद हमेशा वर्ब की आती है फोर्थ फॉर्म। मैं जाए बिना नहीं रह पाऊंगा, मैं जाए बिना नहीं रह पाऊंगा, तो हम बोलेंगे I may not, I may not leave, I may not, I may not leave without going. मैं जाए बिना नहीं रह पाऊंगा, I may not live without going. मैं आए बिना नहीं रह पाऊंगा, I may not live, I may not live without coming. मैं सोए बिना नहीं रह पाऊंगा, I may not live without sleeping. मैं बोले बिना नहीं रह पाऊंगा, I may not live without speaking. Okay, next है हम अंग्रेजी बोले बिना नहीं रह सकते, या हम अंग्रेजी बोले बिना नहीं रह सकते, या हम अंग्रेजी बोल, बोले बिना नहीं रह पाएंगे, ऐसा भी आप कह सकते हो। ओके, तो हम बोलेंगे we may, we may not live, we may not live without speaking English, without speaking English, मतलब हम English बोले बिना नहीं रह पाएंगे, तो हम बोलेंगे we, we may not live, यहाँ पर लीव होगा, okay, we may not live without speaking English. Okay, तो ये हमारा आज का कॉन्सेप्ट था future tense के, और ये वाले Sentenses आपको करने फ्रेम, मैं बोल, मैं बोलूँगा ही बोलूँगा, ये Sentenses आपको फ्रेम करने हैं और हम लोगों ने ये सारे Structures कंप्लीट किए। तो गाइज़ आप लोगों के लिए एक होमवर्क है, ये जितने आपको टेन स्ट्रक्चर दिख रहे हैं, ये टेन स्ट्रक्चर से आपको एक एक Sentenses फ्रेम करने हैं, यानी कि टोटल आपको टेन Sentenses फ्रेम करने हैं और मुझे कमेंट में चेक कराना है। ओके गाइज, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा, अपने family friends को ज़रूर शेयर कीजिएगा और एक प्यारा सा कमेंट ज़रूर कीजिएगा। और ऐसे ही आप पास्ट टेंस या प्रेजेंट टेंस पे वीडियो चाहते हो तो लेफ्ट साइड क्लिक करके आप हमारे प्रेजेंट टेंस वाले वीडियोस को ज़रूर देखिएगा, उसमें मैंने प्रेजेंट के सारे Structures बताए हैं। और राइट साइड क्लिक करके आप हमारे प्लेलिस्ट में जाकर अगर आपको advance English स्ट्रक्चर की सीरीज़ वाली वीडियो चाहिए या फिर अगर आप 15 डेज लाइव स्पीकिंग कोर्स में हमें ज्वाइन करना चाहते हो जो अभी लाइव चल रही है, तो आप लेफ्ट साइड क्लिक करके आप हमारे 15 डेज़ वाले कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं और डे वन से सीक्वेंस वाइज सारे वीडियोस देखिएगा। फिलहाल अभी वो चल रहा है तो आप उसे जल, जल्दी से विजिट कीजिए, उसे देखना स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि उससे आपको इंग्लिश बोलने में काफ़ी कॉन्फिडेंट फील होगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हो, मेरे पढ़ाने का तरीका आपको पसंद आए तो सब्सक्राइब कर आने वाले बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि रोज़ आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। मिलते हैं नेक्स्ट ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के साथ, तब तक के लिए कीप लर्निंग।